इस समर सेजन में चिलचिलाती गर्मी से निजात पाने के लिए अगर आप अपने एक मिटियम साइज रूम के लिए पावबर एफिशेंट और कुलिंग एफिशेंट एर कंडिशनर पर्चेस करना चाहते हैं तो दोस्तों आज का यह जो वीडियो है वो केवल और केवल आपी क्या दोस्तों आप अपने लिए पहली बार कोई एर कंडिशनर लेने के लिए प्लान कर रहे हैं या फिर अपने पुराने एसी को अपगरेट कर एक नया एर कंडिशनर पर्चेस करना चाहता हैं और आपको कोई आडिया नहीं है कि मार्केट में कौन-कौन से टाइप के एस के options available है जैसे कि inverter AC या फिर एक non inverter AC एर कंडिशनर अपने room के size के साफ से आपको कितने तन का purchase करना चाहिए जैसे कि 1 ton, 1.5 ton या फिर 2 ton एर कंडिशनर में जो star rating stickers होता है उसके उपर जो star rating विंशन होती है जैसे कि 3 star, 4 star या फिर 5 star तो आपको कितने star rating का AC अपने लिए खरीदना चाहिए जैसे कि दोस्तों आपका बिजली का बिल भी काफी हत तक कमाए तो दोस्तों इस topic के उपर हमने आपके लिए एक detail में वीडियो बना हुआ है जो के complete AC buying guide वीडियो है एर कंडिशनर खरीदने से पहले दोस्तों आपको ये वीडियो एक बार ज़रूर देखना चाहिए जिससे कि दोस्तों आप अपने लिए एक best AC ज़रूर purchase कर पाएं दोस्तों इस वीडियो के लिंक आपको description box में मिल जाएगी Master 5 air conditioners में दोस्तों हमने Hevels Lloyd, Blue Star, Panasonic, Daikin और LG के 1.5 star inverter split air conditioners को बैसे दर किया है और दोस्तों इन पाचों ही air conditioners में आपको 32 refrigerant gas मिलती है जो की green gas है और cooling के मामले में काफी efficient है वह दोस्तों cooling coils और condenser coils के बात करें तो इन पाचों की brand ने 100% copper का use किया है जो की काफी अच्छी बात है साथ की दोस्तों corrosion से protection के लिए भी हाँ पर आपको coating production देखने को मिल जाता है LG और Lloyd के outdoor unit में आपको golden कलगा coating protection मिलता है वह दोस्तों Blue Star, Panasonic और Daikin के outdoor unit में आपको blue कलगा coating protection मिल जाता है दोस्तों इन पाचों की air conditioner में आपको in-build stabilizer free operation का feature भी देखने को मिलेगा जिसकी voltage range अभी आप वीडियो की screen पर check out कर सकता है इसका मतलब यह हैं दोस्तों कि अगर आपके area में इसे बीच में power up and down होता है तो फिर आपको अलक से कोई भी stabilizer इन AC के साथ लगाने की जरौत नहीं है लेकिन दोस्तों power कितना आप हो रहा है या कितना down हो रहा है इसका आप exactly कभी भी अंदासा नहीं लगा सकते AC में दोस्तों आपको एक individual stabilizer अपने इन AC के साथ लगाने की जरौत है क्योंकि दोस्तों individual stabilizer के अंदर कापकी सारे AC safety features होता है जो कि power fluctuations से आपके AC को हमेशा product करता है और दोस्तों best stabilizers के उपर भी हमने डिल में already आपके लिए वीडियो बना हुआ है उस वीडियो को देखकर आप अपने AC के लिए एक best stabilizer जरू पर्टेस कर पाएंगे दोस्तों इस वीडियो कोलिंग आपको description box में मिल जाएगी वहीं दोस्तों compressor की बात करें तो इन पाचों ही ये conditioners में आपको inverter compressor मिलता है जिसमें brand to brand आपको patent name अलग-अलग नाम से मिलेगा जिसकि Daikin में से new swing compressor कहता है जबकि LG में इससे dual rotary compressor कहता है लेकिन दोस्तों ये compressor जो है वो काफी अच्छी power saving के साथ सथ आपको अच्छी uniform cooling प्रवट करता है जिसमें Daikin के AC को छोड़ कर सभी brand ये claim करता है कि उनके compressor से आपको 52 degree ambient temperature में भी बहुत अच्छी uniform cooling विलेगी जिसमें Daikin ये claim करता है कि 54 degree temperature भी अगर आपके area में है तो भी दोस्तों उनके AC का ये compressor आपको बहुत अच्छी uniform cooling प्रवट करेगा लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि इंडिया में इतना extreme hot weather सभी इलाकों में नहीं रहता है हम किया सकता है कि कुछ-कुछ अलाफो में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है लेकिन दोस्तों जो air conditioner होता है उसे room के temperature को cool करना होता है ना कि बाहर के temperature को इससे में दोस्तों आपको इन सभी AC से बहुत अच्छी uniform cooling जरूर मिलेगी वही warranty के बात करें जो दोस्तों इन पांचों ही AC पर आपको एक साल की overall product पर warranty बिल जाती है पांच साल की PCB और दस साल की compressor पर LG के air conditioner में दोस्तों आपको दस साल की compressor के साथ साथ गेश चार्जिंग पर भी warranty मिलती है टाफ 5 best 1.5 वाट की कोलें का आपस से बिल जाता है इस AC में दोस्तों आपको 11.5 kg का indoor unit पर आपको 29.8 kg मिल जाता है और इस AC को दोस्तों आप अपको 180 केर फेट तक के एक proper air salt room में यूज़ कर सकता है दोस्तों इस AC में आपको 5.06 की यहाँ पर IC value बिलेगी और P star rating parameter के साथ से यह AC सालना 780 unit consume करता है वहीं दोस्तों आपको average 48 decibel का noise level इस model में मैं जाता है दोस्तों यह AC 5 in 1 convertible cooling modes करता दाता है जिसमें दोस्तों AC को आप 100% capacity के लावा 40%, 63% और 80% capacity में use कर सकता है वहीं दोस्तों आपको 5 वा mode जो मिलता है वो AI mode का mode मिलता है जिसमें दोस्तों AC जो है वो room के temperature को sense करते हुए cooling को manage करता है और दोस्तों यह जो mode है वो 30% capacity से लेकर 110% capacity तक में work करता है जो की काफी अच्छी बात है वहीं इस model के इंदर आपको low gas reduction का feature मिल जाएगा सबोस्तों अगर आपके AC में gas litter कोई भी issue है तो E5 का जो error है वो air conditioner के indoor unit के display पर visible होगा air filtration के बात करें तो इस model में आपको anti-viral filter मिल जाता है PM 2.5 filter मिल जाता है और दोस्तों यह जो filter मिल रहा है वो हवा से virus बेक्टर को proper तरीके से clean करता है और air conditioner से आपको fresh और clean air provide कराता है वहीं दोस्तों अगर आपके AC के filter अगर गंदे होगा है तो दोस्तों AC आपको यह indicate भी करेगा और CL का error शोग करेगा इंटूजन के display पर इस model में दोस्तों आपको installation check का feature भी मिल जाता है जिसे दोस्तों आप swim जो है वो use कर सकता है और इसके उपर दोस्तों already हमने आपके लिए वीडियो बना हुआ है उस वीडियो के लिए आपको discussion box में मिल जाएगी उस वीडियो को देखकर आप यह check कर सकता है कि आपका light का जो AC है वो proper install हुआ है या नहीं हुआ है क्योंकि दोस्तों जब भी आप यह program run करेंगे तो AC दोस्तों 15 अलग अलग टेस्ट करेगा और यह check करेगा कि आपका AC का जो installation है वो proper हुआ है या नहीं हुआ है अगर installation प्रॉपर हुआ है तो GO का symbol AC के display पर visible होगा और अगर नहीं हुआ है तो दोस्तों NG error जो है वो शो होगा वही दोस्तों अगर आप AC को अपने लिए खरीदना चाहता है तो फिलाल AC run price है 48,990 रुपए जिसके best buying link मिलेगी आपको description box में है अगर आप AC को अपने लिए खरीदने का प्लान कर रहा है तो दोस्तों पहले pros and cons आपके लिए जानना काफी ज़रूरी है इस AC के cons आने की कमी के गरवायर में आपको बताऊं तो आपको इसमें एक indoor newt की cooling calls को clean करने के लिए कोई भी अलक से dedicated feature नहीं मिलता वहीं दोस्तों जब कभी पे आप AC को शुरुआत में आउन करेंगे तो यह थोड़ा सा noise जादा करेगा लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए features इतनी ज़्यादा काम के नहीं है और noise level से भी अगर आपको फर्क नहीं पड़ता है तो दोस्तों AC में काफी सारी वज़ा है इस AC को अपने लिए परतिस करने की सबसे पहली वज़ेता दोस्तों यह है कि कम बजट में आपको एक 1.5 फाइटन 5 स्टार inverter speed air conditioner का model मिल रहा है जो कि up to 180 square feet तक के area को आसानी से cool कर सकता है साथ ही दोस्तों आपको काफी सारे अच्छे features इस model के अंदर देखने को मिल जाता है जैसे कि 5-in-1 convertible cooling mode, installation check का feature साथ ही आपको filter clean indication का feature भी बिल जाता है तो यह वज़े बन जाती है दोस्तों लॉयड की इस air conditioner को अपने लिए purchase करने की टॉप 5 best 1.5 फाइटन 5 स्टार inverter speed air conditioner in India 2024 में नमबर 4 पर है ब्लू स्टार की ओर से आना वाला ये 1.5 फाइटन 5 स्टार inverter स्टार inverter conditioner जिसमें दोस्तों आपको 100% cooling capacity पाशे और वाट की मिलेगी और इस असाब से ये model आपको 1.42 टन का मिल जाता है लेकिन अच्छी बात है कि दोस्तों इस model में maximum cooling capacity आपको 3500 वाट की यहाँ पर मिल जाती है यानि कि अगर बहुत जादा गर्मी भी अगर आपकी इलाके में पढ़ती है तो ये AC दोस्तों अपने actual टन से भी जाद है capacity में काम करेगा और आपको cooling provide करेगा वहीं दोस्तों इस model के अंदर आपको 12 kg का यहाँ पर indoor unit मिल जाता है और 28.4 kg का यहाँ पर आपको outdoor unit मिल जाता है और इस AC को दोस्तों आप अप टू 180 square feet तक के एक proper air cylinder में यूज कर सकता है इस model में दोस्तों आपको 5.02 की यहाँ पर ICI value बलेगी और 20 star rating parameter के साथ से यह AC सलाना 770 unit के जुब करता है वहीं noise level की बात करें तो इस model में आपको 49 decibel का यहाँ पर maximum noise level देखने को बल जाता है जो कि थोड़ा सा जादा है लेकिन इतना सादा भी नहीं कि इससे आपकी need disturb हो जाए वहीं दोस्तों other features की बात करें तो यह model दोस्तों आपको smart AC wifi enable feature के साथ मिलता है जिसमें पूरा control दोस्तों इस AC का आप अपने mobile पर ले सकता है और इसके लिए दोस्तों blue star की जो application है वो आपको अपने mobile पर install करने होते है दोस्तों यह model Amazon Alexa और Google Voice Assistant को भी support करता है वहीं दोस्तों इस model के अंदर आपको 5 in 1 convertible cooling modes मिलेंगे जिसमें दोस्तों AC को कम capacity में भी आप चला सकता है और अगर आपको ज़्यादा cooling की requirement है तो AC को आप ज़्यादा cooling capacity में भी run कर सकता है दोस्तों इसके लब आपको AI Pro का feature मिल जाता है जो कि एक तरह का auto mode आपके सकता है और दोस्तों यह जो feature है वो आपके room के temperature को sense करते हुए cooling को manage करता है इस model में दोस्तों इंडूर निट के अंदर आपको 4 way air swing का feature मिल जाएगा जिसमें दोस्तों आपको air delivery left and right and up and down चार हो दिशाओं में मिलेगी जिसने कि दोस्तों आपका जो room है वो जल्दी से थंडा होगा वहाई दोस्तों power saving के लिए इस model के अंदर आपको energy saver mode का feature भी बैजाता है air filtration दोस्तों आपको dust filter मिलेंगे जो कि दोस्तों हवा से dust particles को clean करेंगे और AC से दोस्तों आपको fresh और clean air provide करेंगे दोस्तों अगर आप इस model को अपने लिए करीदना चाहते हैं तो फिलार AC करन प्राइज है 44,490 रुपए जिसके best buying link दी है मैंने आपको description box में अब बात करता है इस AC के pros and cons की तो दोस्तों कौन से ने की कमी आपको इस model में ये देखने को मिलेगी कि compare to other air conditioner के जो भी models market में available है उसके comparison दोस्तों ये AC थोड़ा सा noise ज़ादा करता है लेकिन दोस्तों noise इतना ज़ादा भी नहीं करता है कि जिससे की दोस्तों आपकी regular निन डिस्टब हो जाए इससे में इस AC को काफी सारी वज़ा भी है अपने लिए पर्टिस करने की सबसे बिली वज़ा तो अगर यही है कि अगर आप एक Indian brand का air conditioner पर्टिस करना चाहते हैं जो कि power efficient हो और cooling efficient हो तो इससे में ये air conditioner आपके लिए बहुत अच्छी choice है जो कि दूस्टों आपको wifi enable feature के साथ मिल रहा है साथ ही दूस्टों इस AC के अंदर वो सारे required features मल जाते हैं जो कि एक inverter air conditioner को complete बनाते हैं टॉप 5 best 1.5 और 5 star inverter spread air conditioner in India 2024 में नमबर 3 पर है पारासवनिक के ओर से आने वाला ये 1.5 और 5 star inverter spread air conditioner जिसमें आपको 100% cooling capacity एका 100 watt की मिलेगी यहने कि actual turn के साथ सी ये model आपको 1.45 और अच्छी बाते हैं कि maximum cooling capacity इस model में आपको 5610 watt की मिल जाती है और इस AC में आपको 12 kg का indoor heat मिलता है और 25 kg का आपको outdoor rate मिलता है और इस AC को दोस्तों आप up to 180 square foot तक के एक proper air syndrome में यूज कर सकता है इस model में दोस्तों आपको 5.10 की यहाँ पर ICR valuable जाती है और 20 star rating parameter के साथ सी ये AC सालना 774 unit consume करता है वाई noise level में आपको minimum 39 dB का यहाँ पर मिल जाता है दोस्तों Panasonic के ये जो air conditioner है वो एक Wi-Fi enabled air conditioner है जिसमें पूरा control इस AC का आप अपने mobile पर ले सकता है और इसके लिए दोस्तों Panasonic की मिराई app को आपको अपने mobile पर install करना होता है दोस्तों Panasonic का ये जो air conditioner है वो इंडिया का पहला matter enabled air conditioner है जिसमें दोस्तों ये है कि अगर आपकी धरो में कोई और other IoT appliances है याने के smart appliances है तो उनका control भी दोस्तों आप अपने mobile पर ले सकता है वहाई दोस्तों इस air conditioner में आपको 7-in-1 convertible cooling moods विलेंगे जिसमें दोस्तों 100% capacity के लावा इस AC को आप कम capacity में यूज़ कर सकता है और अगर आपको ज़्यादा cooling की requirement है तो आप high capacity में भी use कर सकता है साथ ही दोस्तों आपको additional AI mood का feature भी मिल जाता है जोकि दोस्तों आपकी room के temperature को sense करते हुए proper cooling आपकी room में बना रखता है दोस्तों इस model में आपको indoor energy cooling को इसको clean करने के लिए crystal clean का feature भी हाँ पर मिल दाएगा वही air filtration दोस्तों आपको PM 0.1 filter मिलता है जोकि हवा से virus, bacteria को proper तरीकिस से clean करता है और air conditioner से आपको healthy और fresh air provide कराता है अगर आप इस model को अपने लिए खरीदना चाहता है तो दोस्तों फिलाल इसकी current price है 44R 990 रुपए जिसके best buying link मिलेंगी आपको description box में पैना सवने के इस air conditioner को खरीदे से पहला दोस्तों आपके लिए pros and cons जानना काफी ज़रूरी है दोस्तों इस model की कमी के अगर मैं बात करूँ तो आपको जो outdoor unit मिल रहा है वो compared to other air conditioner में जो भी आपको outdoor unit offer होता है उसके मुकाबले थोड़ा सा छोटा यहाँ पर मिल रहा है लेकिन दोस्तों अगर आपका room जो है वो up to 180 square foot तक का ही है तो AC में ये AC आपके लिए बहुत ही अच्छी choice बन जाता है क्योंकि दोस्तों इस AC के अंदर वो star required features आपको मिलेंगे जो कि एक air conditioner को complete बनाते हैं जैसे कि दोस्तों आपको smart AC wifi enable का feature मिल रहा है और ये इंडिया का first matter enable air conditioner भी है जिसमें दोस्तों आपको एक अच्छा air filtration भी देखने को मिल जाता है तो ये सारे वज़ा बन जाती है panasonic के इस air conditioner को अपने लिए करीदने की top 5 best 1.5 फाइटन 5 star inverter speed air conditioner in India 2024 में नमबर 2 पर है डाइकीन की ओर से जैने वाला ये 1.5 फाइटन 5 star inverter speed air conditioner जिसमें दोस्तों आपको 580 watt की यहाँ पर 100% cooling capacity मिलेगी और actual turn के साब से ये AC आपको 1.5 फाइटन का ही मिलता है याने कि इस model में दोस्तों आपको true cooling capacity जो है वो डाइकीन की उसे offer होती है और अच्छी बात हैं कि दोस्तों इस model के अंदर maximum cooling capacity आपको 5.750 watt की मिल जाती है इस AC में दोस्तों आपको 11 kg यहाँ पर indoor unit मिलेगा और outdoor unit यहाँ पर आपको 32.5 kg मिल जाता है जो की काफी heavy है और इस AC को दोस्तों आप अप टो 200 square feet तक के एक proper AV system में यूज़ कर सकता है यहाँ पर noise level देखने को मिल जाता है डाइकिन के इस air conditioner में दोस्तों आपको indoor unit पर triple display मिलता है जहाँ पर आप power consumption का percentage चेक कर सकते हैं room temperature कितना है वो आप चेक कर सकते हैं और अगर AC में कोई भी problem है तो दोस्तों auto error code भी triple display पर ही show होता है इस model में दोस्तों आपको power chill operation का feature मिलेगा जो कि दोस्तों काफी काम का और उपयोगी feature है एगर आप AC से ज़ादा cooling चाहते हैं तो दोस्तों इस feature को use करके आप ज़ादा cooling ले सकता है वही इस model में दोस्तों आपको indoor unit की cooling को इसको clean करने के लिए dual clean टकमाजी का feature भी मिल जाता है power saving के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको econom mode का feature मिलेगा और air filtration में दोस्तों आपको PM 2.5 filter और dust filter मिल जाता है और दोस्तों यह जो filter है वो हवा से virus back 10 को proper तरीके से clean करता है और air conditioner से आपको healthy और fresh air provide कराता है वहें दोस्तों इस air conditioner के indoor unit में आपको 3D air flow देखने को मिलेगा यहने कि तिर अलग अलग direction में दोस्तों आपके room में air थोगी जिससे की आपका जरू है वो जल्दी से रंडा होगा price की बात करें दोस्तों इस फिलान ECC की current price है वो है 45490 रुपे जिसके best buying link मिलेगी आपको discussion box में डाइकिन के इस AC को अगर दोस्तों आप अपने लिए खरीता चाहते हैं तो पहले आपके लिए pros and cons जानना काफी ज़रूरी है दोस्तों cons यहने के कमी के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो इस model में आपको convertible cooling modes का feature नहीं मिलता याने कि दोस्तों AC को 100% capacity के लावा आप कम capacity में run नहीं कर सकता है लेकर अच्छी बात हैं कि दोस्तों जाला capacity में आप इस AC से cooling ले सकता है क्योंकि आपको यहाँ पर power chill operation का feature विल जाता है दोस्तों अगर आपको कम capacity में use करने के जरुवत वैसे पड़ती ही नहीं है तो AC को दोस्तों यह AC आपके लिए बहुत अच्छी choice हो सकता है क्योंकि काफी सारी वज़ा है इस AC को अपने ले खरीदने की सबसे पहली वज़त दोस्तों यही है कि आपको एक true cooling capacity इस model में offer होती है यानि कि दोस्तों यह AC आपको power efficient और cooling efficient देखने को मल जाता है इसके लाब वो सारे required feature आपको मिलेंगे जोकि एक inverter AC के अंदर पूना चाहिए साथ दोस्तों आपको एक अच्छा air filtration भी इस air conditioner में मिल जाता है top 5 best 1.5 and 5 star inverter speed air conditioner in India 2024 में number 1 पर है LG की ओर से आने वाला यह 1.5 and 5 star inverter speed air conditioner जिसमें दोस्तों आपको 100% cooling capacity 5000 watt की मिलेगी और दोस्तों इस चिसाब से यह AC आपको 1.42 तन का ही मिलता है लेकिन दोस्तों best part क्या है best part यह है कि maximum cooling capacity इस model में आपको 58 100 watt की यहाँ पर मिलेगी वहीं दोस्तों indoor unit इस model के नदर आपको 11 kg का मिल जाता है और outdoor unit यहाँ पर आपको 30 kg का देखने को मिलता है दोस्तों जो भी मैं आपको product link प्रोड़ाइड करूँगा इस model के नदर आपको 5.20 के मिल जाती है और B star rating parameter के साब से यह AC सलाना 700 चमाल इस unit कंजूम करता है और इस model में दोस्तों आपको 31 dB का यहाँ पर low noise operation देखने को मिल जाएगा और दोस्तों वेसे भी LG के जो air conditioner होता है वो less noise operation के लिए जाने जाता है इस model में दोस्तों आपको 6 in 1 convertible cooling modes का फिचर मिलता है जिसमें दोस्तों AC से आप 100% capacity के लावा कम capacity में cooling ले सकता है और ज़्यादा capacity में भी cooling ले सकता है आपको विराथ mode का feature मिल जाता है जिसमें आप AC को 1110% capacity में यूज कर ज़्यादा cooling भी ले सकता है वहीं दोस्तों आपको 500 mode जो मिलता है वो AI mode का mode feature मिलता है जिसमें दोस्तों AC जो है वो आपके room के temperature को sense करते हुए cooling को manage करता है इस model में दोस्तों आपको low gas detection का feature भी हाँ पर मल जाएगा यहने कि दोस्तों अगर suppose मान के चलें कि अगर आपके AC में gas litter कोई भी बीशू है तो CS38 का जो और है वो AC के indoor unit के display पर visible होगा इस model में दोस्तों indoor unit की cooling calls को clean करने के लिए आपको auto clean का feature भी मिल जाता है वहीं दोस्तों इस AC के indoor unit में आपको 4 way air swing का feature मिलता है जिससे दोस्तों AC जो है वो left and red and up and down चारो दिशाओं में air को flow करता है जिससे कि आपका जरूम का temperature है वो बहुत ही जल्दी down होता है और आपका जरूम है वो जल्दी से रिंडा हो जाता है अगर आप इस AC को अपने लिए खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों फिलाल AC करन प्रा पर हो रहा है उसे साथ से दोस्तों 100% cooling capacity भी इस model में जादा होना चाहिए लेकिन अच्छी बात है कि दोस्तों maximum cooling capacity इस model में आपको 500 watt की मिलती है जो कि एक अच्छी बात है वही दोस्तों अगर आपका जूरूम है वो up to 180 square foot तक ही है तो AC में ये AC आपके लिए बहुत ही अच clean का feature मिल जाता है low case detection का feature मिल जाता है और एक अच्छा air filtration भी आपको इस AC में देखने को मलता है लेकिन most important दोस्तों जो LG की after sell services है वो आपको काफी बढ़िया यहाँ पर देखने को मिल जाती है दोस्तों बहुत ही मैन है तो research करके आपके लिए एक video बनाता है ताकि आपको मद affiliate link से अगर purchase करता है तो दोस्तों आपके product के price होई रहेगी लेकिन आप indirectly हमारे channel की काफी ज़्यादा financially help कर देंगे अगर आप हमें support करना चाहते हैं तो हमारे द्वरा दी गई affiliate link से ही purchase करें तो दोस्तों यह रही complete details top 5 best 1.5 तन 5 star inverter speed air conditioner 2024 के बारे में जहां हमने इन 5 ही air conditioner में मि पताया है साथ ही pros and cons भी पताया है जिससे कि दोस्तों आपको आसानी होगी update लिए एक best buying DCA लेने में दोस्तों इनमें से कोई भी air conditioner खरीदने से पहले मैं आपको request करूँगा कि अपने pin code पर इन brand के service center के बारे में आप पहले जरू पता कर लेए क्योंकि दोस्तों जो after sale services होत है तो इस बात का ध्यान ज़रू रखे है उम्मेदे दोस्तों आपको अमारा ये वीडियो ज़रू अच्छा लगा होगा अगर आपको अमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को जदा सदा लाइक कीजिए और अपने family friends के साथ इस वीडियो को share करना ब